जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्यों। लाडलो, आज का वीडियो स्पेशली CRPF पर कि CRPF किस प्रकार की ड्यूटियां करती है। आप में से कई बच्चों का सिलेक्शन CRPF में हुआ होगा या कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो इस वीडियो को देख रहे हैं जिनका सपना होगा CRPF ज्वाइन करने का। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि CRPF जो फोर्स है ये किस प्रकार से ड्यूटी करती है, क्या क्या इसकी ड्यूटी होती है, इसके माध्यम से आपको कौन कौन से कमांडो बनने के चांसेस मिलते हैं, साथ इसकी सैलरी क्या होती है, किन इलाकों में इसकी ड्यूटी होती है, कितने साल की इसकी सर्विस होती है, इसमें पेंशन होती है या नहीं होती है, एनपीएस की जो सुविधा है वो इसमें किस प्रकार से लागू है, कितने दिन की छुट्टी होती है। ये नहीं अगर आप मोटा मोटा समझे तो आपको CRPF की पूरी आज मैं जड़े और पूरे राज बताने वाला हूं, क्योंकि आप सभी को पता है मैं खुद CRPF में सर्विस कर चुका हूं। तो आज सबसे पहले जिन बच्चों का सिलेक्शन हुआ CRPF में उनको ढेर सारी शुभकामनाएं। और बहुत सारे बच्चे मेरे को ये बोल रहे हैं कि सर CRPF बहुत डेंजरस फोर्स होती है, CRPF बहुत खतरनाक होती है, सीआईएसएफ अच्छी पोस्ट है। तो मैं आपके ये भ्रम आज तोड़ने वाला हूं। शुरुआत करते हैं CRPF की। CRPF की फुल फॉर्म आप सभी को पता होगा, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है। ये किसमें आते हैं? सबसे पहले ये सभी के सभी आते हैं सीएपीएफ में। सीएपीएफ का मतलब होता है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, उसी का एक भाग है CRPF, central reserve police force. नाम में रिजर्व है लेकिन रिजर्व रहते नहीं है, ड्यूटी बहुत है। यानी देश की जो आंतरिक सुरक्षा का जिम्मा उठा रखा है वो CRPF ने प्रेजेंट टाइम में उठा रखा है। लाडलो, अपने इलेक्शन ड्यूटी के दौरान देखा होगा, कर्फ्यू में CRPF को देखा होगा, शांति जहां भंग हो जाती है वहां पर CRPF को देखा होगा, दंगों में CRPF को देखा होगा, कश्मीर में CRPF का सुना होगा, छत्तीसगढ़ में नक्सलवादियों के खिलाफ लड़ते CRPF का सुना होगा। यानी देश की जो भी आंतरिक सुरक्षा है उसका पूरा जिम्मा किसने ले रखा है? वो ले रखा है CRPF ने। सबसे पहले CRPF की फुल फॉर्म है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है। CRPF में पचहत्तर दिन की छुट्टी होती है। सबसे पहले मैं आपको छुट्टी बता देता हूं कि छुट्टी वाला सिस्टम थोड़ा सा भारी होता है। पिछहत्तर दिन की छुट्टी होती है, इसमें से साठ दिन की ईएल होती है और पंद्रह दिन सीएल होती है। जो ये सीएल होती है ना, इसमें अगर आपके बीच में संडे है तो वो भी जुड़ जाएंगे। तो ये नहीं जो पंद्रह दिन की छुट्टी है ये बीस पच्चीस दिन तक चली जाती है। कई बार अगर बीच में मान लो जो भी गवर्नमेंट छुट्टियां हैं वो सीएल में जुड़ जाएगी और वो छुट्टियां भी आपको मिल जाएगी। तो लगभग एक साल में आपको इसमें अस्सी दिन की छुट्टी मिलती है, ठीक है। अब इसके बाद में बेसिक पेमेंट की बात करते हैं। देखिए CRPF में जो बेसिक पेमेंट आप ज्वाइन करोगे इक्कीस हजार सात सौ रुपये आपको स्टार्टिंग पेमेंट मिलेगा। साथ ही इसमें डीए प्लस एचआरए, जो एचआरए मिलता है ये मिलता है कि आपका किस सिटी में किस गांव में आपका घर है उसके हिसाब से आपका होम रेंट अलाउंस मिलता है, ठीक है। और डीए ये भी इसमें जुड़ जाता है। साथ ही राशन मनी बोलते हैं, आरएम, ये भी आपकी पेमेंट में जुड़ के आता है जब आप बेसिक ट्रेनिंग में जाते हो उस समय। इक्कीस हजार प्लस लगभग अड़तीस सौ रुपए के आसपास की राशन मनी ये आपको जमा करानी होती है, यानी ये पैसा आपके काम का नहीं है। ये जब आप छुट्टी पे रहते हो तब आपके फायदे का, बाकी आपको जमा करना पड़ता है। हाँ, जब आप छुट्टी पे रहते हो तब भी ये पैसा मिलता है। ये डीए आपको ही मिलेगा, इस पे पूरा अधिकार आपका है, और एचआरए इस पे भी पूरा अधिकार आपका है। ये आपको पेमेंट स्टार्टिंग से ही लागू हो जाती है जैसे आप ट्रेनिंग ज्वाइन करते हो उस समय से। उसके बाद में इसमें जो अलाउंस मिलते हैं वो अलग अलग हैं। फर्स्ट लेवल का अलाउंस है सत्रह हजार तीन सौ, जो कहां मिलता है? एक तो आपने कोबरा का नाम सुना होगा, जब इसकी स्पेशल फोर्स कोबरा में आप जाओगे या छत्तीसगढ़ या जो भी नक्सलाइट एरिया या जो डेंजर जोन वाला एरिया कश्मीर, यहां पर मिलता है। ये कितना मिलता है? सत्रह हजार तीन सौ। सेकंड है इसका नौ हजार सात सौ रुपए। ये अलाउंस की बात कर रहा हूं, तीन भागों में बांटा गया है। और तीसरा जो अलाउंस है वो है लगभग चौहत्तर सौ रुपए। ये आपको पीसफुल एरिया में मिलता है, यानी जहां पर खतरा नहीं होता वहां पर। ये मिलता है आपको जो कुछ मिस्टेक वाला एरिया जहां पर हल्का फुल्का खतरा भी लगा रहता है वहां पर। और ये मिलता है हाई सिक्योरिटेड एरिया में, जैसे कश्मीर हो गया, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, ऐसी जगह जहां नक्सलवादियों के साथ में मुठभेड़ होती है वहां पर ये अलाउंस मिलते हैं। तो पेमेंट का आपका क्लियर हो गया, छुट्टी का क्लियर हो गया। अब बात करते हैं ड्यूटी पर। हाँ, एक चीज यहीं साथ में क्लियर कर देता हूं कि हाँ, CRPF की ड्यूटी क्या क्या रहती है। देखिए, CRPF की जो ड्यूटी है कई प्रकार की ड्यूटी है। CRPF जहां पर रहती है वहां पर अलग अलग प्रकार की ड्यूटी करती है। देखिए, नक्सल के खिलाफ ड्यूटी, जिसमें इसकी स्पेशल फोर्स भी है कोबरा। मैं आपको बता दूं, कोबरा कमांडो केवल CRPF के जवान ही बन सकते हैं, दूसरे किसी कोई जवान नहीं बन सकता। जो कोबरा कमांडो वो केवल CRPF के जो जवान है वही कोबरा कमांडो में जा सकता है, अन्यथा कोई भी जवान कोबरा कमांडो में नहीं जा सकता है। ठीक है, ये स्पेशल फोर्स किसकी है? CRPF की है, जो कि किसके खिलाफ लड़ाई करती है? नक्सल के खिलाफ लड़ाई करती है। छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड इस एरिया में कोबरा की दस टीमें हैं। टोटल इसकी कितने बटालियन है? इसकी दस बटालियन है कोबरा की। आप इसमें कब जा सकते हो? ट्रेनिंग के तुरंत बाद जा सकते हो। बहुत सारे वीडियो में मैंने देखा है लोगों को पता नहीं है इसके बारे में कि कोबरा कमांडो कब बन सकते हैं। ट्रेनिंग के तुरंत बाद जा सकते हो। जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो वहां पर कोबरा टीम के कुछ लोग आएंगे, आपका एक रनिंग टेस्ट लेंगे जिसमें पांच किलोमीटर की रनिंग होगी, चौबीस मिनट का समय रहता है। वो टेस्ट आपको फाइट करना है और कुछ पुशअप और ये होगी बैंड, तो ये लगा दिए आप कोबरा में जा सकते हैं। ये स्वैच्छिक है, ठीक है। फिर आपका नाम आ जाएगा और आप कोबरा ज्वाइन कर सकते हैं, यानी बेसिक ट्रेनिंग के तुरंत बाद आप जा सकते हैं अगले दो तीन महीने के अंदर, ठीक है। तो एक तो नक्सल के खिलाफ, दूसरा इलेक्शन ड्यूटी। इलेक्शन ड्यूटी कौन करती है? CRPF करती है। तीसरा शांति व्यवस्था, यानी जहां दंगे हो जाते हैं, ठीक है, वहां पर ड्यूटी कौन करती है? CRPF करती है। आपने देखा होगा जैसे दिल्ली राजधानी में आपको CRPF के बहुत सारे जवान मिल जाएंगे, ठीक है।
RAF, rapid action force, आपने देखा है कि ब्लू कलर की ड्रेस पहन के घूमते रहते हैं जवान, वो भी किसके होते हैं? CRPF के होते हैं, ठीक है, रैपिड एक्शन फोर्स, ये भी CRPF की ड्यूटी है। अगली हम बात करें तो एनडीआरएफ में भी CRPF के जवान जाते हैं। इससे आगे अगर हम बात करें तो एनएसजी में भी CRPF के जवान जाते हैं, एसपीजी में भी, इनमें भी CRPF के जवान जाते हैं, जैसे कोबरा में जाते हैं वैसे। लेकिन एनएसजी और एसपीजी में जाने के लिए कम से कम पांच साल की सर्विस होनी चाहिए। कितने साल की? यानी कम से कम आपको पांच साल पहले CRPF में सर्विस करनी चाहिए, उसके बाद में आप एनएसजी या एसपीजी में जा सकते हो, उससे पहले नहीं जा सकते। ये ड्यूटियां। इसके अलावा CRPF की जो ड्यूटी रहती है, कश्मीर आतंकवादियों के खिलाफ, ठीक है, कश्मीर में ड्यूटी के टाइप भी बताऊंगा किस किस प्रकार की ड्यूटी होती है। देखो ड्यूटी कई प्रकार की होती है, इसमें भी जैसे मैं आपको बता रहा हूं, इसमें भी ड्यूटी कई प्रकार की होती है। एक पेट्रोलिंग ड्यूटी आपने सुनी होगी, एक मोर्चा ड्यूटी आपने सुनी होगी, ये सब ड्यूटियां अलग, एक टास्क ड्यूटी अलग होती है, सब ड्यूटियां अलग अलग होती है और अलग अलग समय पे। एक आपका सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है, क्योंकि आप सब भविष्य में और आगे बढ़ना चाहते हो और आप चाहते हो कि हम पढ़ाई भी कर ले, क्या उसके लिए समय मिल जाता है क्या? बिल्कुल मिल जाता है, पढ़ने की आपकी इच्छा होनी चाहिए और डिपेंड करता है आप कौन सी ड्यूटी में। जब मोर्चा ड्यूटी होती है इस प्रकार से होती है लाडलो, दो घंटे ड्यूटी फिर चार घंटे रेस्ट, इस प्रकार से ड्यूटी मिलती। दो घंटे ड्यूटी, चार घंटे रेस्ट, फिर दो घंटे ड्यूटी, फिर चार घंटे रेस्ट, फिर दो घंटे ड्यूटी, फिर चार घंटे रेस्ट, फिर दो घंटे ड्यूटी और चार घंटे रेस्ट। कुल ड्यूटी कितनी हुई? आठ घंटे, और कुल रेस्ट कितना हो गया? सोलह घंटे, ठीक है। अब इस सोलह घंटे में क्या क्या होता है? इस सोलह घंटे में आप अपना रहना, खाना, जो भी काम करना है वो, और छोटा मोटा कंपनी का जो भी काम होता है वो करते हैं, बाकी आप इसमें पढ़ सकते हैं। और इस समय आपको ड्यूटी लेके जब मोर्चा में खड़े हो तब ड्यूटी। अब अगर आप ड्यूटी आप किसी ऐसे एरिया में कर रहे हो जहां पर दिन में ड्यूटी लगती है तो वहां नाइट में आपकी रेस्ट रहेगी। मान के चलिए कि अगर पेट्रोलिंग जा रहे हो तो सुबह छह बजे जाते हो तो शाम को चार पांच बजे तक आप वापस आ जाते हो, और फिर आपको क्या होता है, रेस्ट रहती है, तो आप पढ़ सकते हो। जब आप किसी स्पेशल फोर्स जैसे कोबरा कमांडो या किसी और कमांडो फोर्स में आप ड्यूटी कर रहे हैं, टास्क ड्यूटी जाते हैं जिसको टास्क बोलते हैं, तो दो तीन दिन के लिए जब कैंप से बाहर जाते हैं तो वापस आने के बाद में जितने दिन आप जैसे तीन दिन अगर कैंप से बाहर गए हो तो वापस तीन दिन रेस्ट मिलेगा, तो इस दौरान आप पढ़ सकते हो, यानी पढ़ाई आप जारी रख सकते हो। अब ये ड्यूटियां अलग होती है, तो और कौन कौन सी ड्यूटी करती है देखिए, नक्सल के खिलाफ, कश्मीर में आतंकवादियों के खिलाफ, इलेक्शन ड्यूटी, शांति व्यवस्था बनाए रखने के काम, यानी एक सौ चौवालीस धारा में भी कौन करती है? CRP, RF, rapid action force, NDRF, N NSG और एसपीजी और कोबरा कमांडो, ठीक है। अब आप इतने कमांडो फोर्सेस में जा सकते हैं अगर आपका CRPF में सिलेक्शन हुआ। अब आपके मुख्य मुद्दे पे आते हैं कि CRPF बहुत डेंजरस फोर्स है, ये आपका मेन मुद्दा नहीं। आप किसी भी फोर्स में चले जाइए या कहीं पे भी चले जाइए, फौजी अगर आप है तो रिस्क तो है।
फौज जहां फिक्स है रिस्क वहां पर है, ठीक है, क्योंकि आप बेल्ट की नौकरी में उस नौकरी को प्रेफर कर रहे हैं फौज की जो देश की सुरक्षा व्यवस्था को देखती है, तो रिस्क तो ही है। जब आप CRPF में नक्सल एरिया में ड्यूटी करते हैं तो थोड़ा सा रिस्क बना रहता है, या आप कश्मीर में ड्यूटी करते हैं तो आप सभी को बताया पता है कश्मीर के बारे में कि कश्मीर के कैसे हालात रहते हैं। बाकी और किसी भी ड्यूटी में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हाँ जब आप नक्सल एरिया में या कश्मीर में ड्यूटी कर रहे होते हैं तो थोड़ा बहुत रिस्क रहता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि जहां को रखे साइयां मार सके ना कोई, जो जीना मरना ऊपर वाले के हाथ में, रिस्क हो नहीं हो, वरना हम घर से बाहर गाड़ी लेके निकल रहे हैं, दो पहिए की गाड़ी है, टायर फूट गया तो भी एक्सीडेंट हो सकता है, चार पहिए की है तो भी हो सकता है, 120 की स्पीड में गाड़ी चल रही, टायर फट गया, ये लो काम खत्म। तो रिस्क तो जीवन में है ही है, ठीक है। तो इसके लिए निराश नहीं होना कि CRPF में बहुत बड़ा रिस्क है, लेकिन CRPF की एक बहुत अच्छी खास बात भी है कि यहाँ पर आप हर 3 साल बाद में एक तो आपकी ड्यूटी चेंज हो जाती है, ठीक है, आप हर दूसरे तीसरे किसी एरिया में आपकी पोस्टिंग हो जाएगी जहाँ जो शहर के निकट हो। एक आपको स्विचिंग, एक हार्ड पोस्टिंग करने के बाद में एक स्विचिंग आप अपनी पोस्टिंग ले सकते हैं, ठीक है, अपनी इच्छा से अपने जहां आप रहते हैं उसके आसपास में, अपने घर के आसपास में ड्यूटी ले सकते हैं। अगर वहां पर CRPF की कोई भी बटालियन है तो आपको एक स्वैच्छिक पोस्ट भी मिल जाती है, आपको इतने कमांडो फोर्स में जाने का मौका भी मिल जाता है CRPF के माध्यम से, ठीक है, और बहुत अच्छी सैलरी भी मिल जाती है। रिस्क अलाउंस भी मैं बोलता हूँ CRPF में बहुत अच्छे हैं। आप सोचिए कि आपकी पेमेंट पे 17,300 रिस्क अलाउंस जुड़ के आ रहा है तो आपको सीधा 50,000 60,000 अकाउंट में आ रहा है, तो पेमेंट भी बहुत अच्छी है, ठीक है। और थोड़ा सा अगर फौजी है तो फौजी वाली फीलिंग भी CRPF देती है, ठीक है। तो CRPF की फोर्स बहुत अच्छी फोर्स है, कोई इसमें संदेह ही नहीं है। मैं खुद इसमें ड्यूटी किया हूं तो मेरे को बहुत अच्छे से पता है कि CRPF कितनी अच्छी फोर्स है, ठीक है। आपको जो बाहर बताई जाती चीजें हैं ना कि ये है वो है, वैसा कुछ नहीं है, ठीक है। रिस्क तो कौन सी फोर्स में नहीं है, BSF में भी है, CRPF में भी है, ITBP में भी है, असम राइफल में भी है, ठीक है, एसएसबी में भी है, सीआईएसएफ में, सब में है रिस्क। रिस्क तो ही फौजी, आप फौजी किस लिए बने? अरे देश की Army अगर ये बोले कि हमको रिस्क, हम Army में नहीं जाएंगे, तो फिर तो मतलब ही क्या है? जो इन चीज इनको सेलेक्ट करता है फौज में जाने को, ऑब्वियसली वो रिस्क से लड़ने वाला इंसान ही होता है। नहीं तो बाकी और भी फोर्सेस है ना, अगर जो भी देखने तो रेलवे में चला जाएगा, क्लर्क बन जाएगा, बाबू बन जाएगा। अगर बेल्ट की नौकरी वो भी फोर्स की और फौज की वर्दी पहननी है तो थोड़ा बहुत उसके लिए रिस्क उठाना पड़ेगा आपको, ठीक है लाडलो। और ट्रेनिंग के बारे में कि ट्रेनिंग कितनी हार्ड होती है, तो ज्यादा हार्ड नहीं होती है, हिसाब की ही ट्रेनिंग होती है, ठीक है लाडलो। अगर वो भी कोई CRPF से संबंधित आपके डाउट रह गए हैं तो आप कमेंट करिए, मैं आपको पूरे बताने की कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत लाडलो।